नमस्कार मैं हूँ सादनानागल पहलवान गुरुदीन महिला महाविध्याला की इतिहास प्रबक्ता मैं एक बार फिर इतिहास का नया वीडियो लेकर उपस्तित हुई हूँ वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि अंत मैं मैं एक प्रश्न पूछूंगी मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाएं ताकि आपको नए वीडियो की नौटिफिकेशन मिलती रहे इस वीडियो में मैं आपको वैदिक कालिन समाजिक आर्थिक जीवन के बारे में बताऊंगी वैदिक कालिन सिंदु घाटी सब्विता के पश्चात भारत में जिस नवीन सब्विता का विकास हुआ उसे ही आर अत्वा वैदिक सब्विता के नाम से जाना जाता है इस काल की जानकारी हमें मुक्ता वेदों से मिलती है जिसमें रिग वेद सर्व प्राचीन होने के कारण सरवादिक महतपून है बैदिक काल को रिग वैदिक या पूर्व बैदिक काल के नाम से भी जाना जाता है बैदिक सब्विता को लगभग 1500 से 1000 इसापूर्व माना गया है बैदिक समाज पित्र सत्तात्मक था बैदिक काल के उत्रार्द में भारत और कुरु सामराज के रूणी वादी यग अनुस्ठान के लिए एक जटिल सामाजिक भेदबाव के उत्भव की विशेस्ता थी इस समय में गंगा के मैदान में गैर बैदिक इंडो आर्यन संस्कृती का प्रभुत्व था बैदिक काल में सामाजिक वर्ग वर्णा नुकरम था जो प्रभावशाली रहा बैदिक धरम यग परक्था तथा इस काल की वर्ण व्यवस्था कार्यनुसर थी बैदिक कालिन सामाजिक इस्थिति रिग वेद के दसवे मंडल में चार वर्णों का उल्लेक मिलता है वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित्थी दस्वे मंडल को परवर्तिकाल माना जाता है समाज पित्र सत्तात्मत था, संयुक्त परिवार प्रथा प्रचलित थी परिवार का मुखिया कुलप कहलाता था कई कुल मिलकर ग्राम, कई ग्राम मिलकर विश कई विश मिलकर जन एवं, कई जन मिलकर जनपद बनते थे अतिती सतकार की परंपरा का सबसे ज़्यादा महतो था भिकारियों और क्रसी दासों का अस्तित्व नहीं था संपत्ती की इकाई गाय थी जो विनीमय का माध्यम थी सार्थी और बड़ई समुदाय को विशे सम्मान प्राप्त था अस्य प्रश्यता सती प्रथा, परदा प्रथा, बाल विवाय आधी का प्रचलन नहीं था सिक्छा एवं वर चुन्ने का अधिकार महिलाओं को था विद्वा विवाय महिलाओं का उपनायान संस्कार, नियोग, गंदर्व एवं अंतर जातिय विवाय प्रचलित था बस्तर आवुशन, इस्तरी एवं पुरुष दोनों को प्रिय थे जो मुख्य अनाज था, शाकाहरवा, सूमरस का प्रचलन था नरत, संगीत, पासा, घुरदोर, मल युद, आदी, मनुरंजन के प्रमुक साधन थे अपाला, घोशा, मैत्रे, गार्गी, आदी विदूशी महिलाएं थी सर्व प्रथम, जाबा, लोपनिशद में, चारों आश्रम, ब्रह्मचर, ग्रस्त, वानप्रस्त, तथा सन्यास आश्रम का उल्लेग मिलता है अभे बैदिक कालीन आर्थिक इस्थिती अर्थ व्यवस्ता का प्रमुक आधार पशू पालन एवं क्रशी था आवास, घास फूस एवं काश्ट निर्मित होते थे रिन लेने एवं देने की प्रथा प्रचलित थी जिसे कुसीद कहा जाता था बैल गाडी, रत एवं नाव, यातायात के प्रमुक साधन थे क्रसी सर्व प्रथम सत्पत ब्राम्मर में क्रसी की समस्त प्रक्रियाओं का उल्लेक मिलता है रिग बेद के प्रथम और दसम मंडलों में बुआई, जुताई, फसल की गहाई, आधी का वर्नन है रिग वेद में केवल यव, जो नामक अनाज का उल्लेक मिलता है रिग वेद के चौते मंडल में क्रसी का वर्नन है परवर्ती बैदिक साहत्यों में ही अन्य अनाजों जैसे गो धूम, यहूं ब्रीही चावल, आधी की चर्चा की गई है काठक सहिंता में 24 बैलों द्वारा हल खींचे जाने का अधर्व वेद में वर्षा, कूप एवं नहर का तथा यजुर वेद में हलका सीर के नाम से उल्लेक मिलता है उस काल में कृतिम सिचाई की भी व्यवस्था थी पशू पालन पशू का चारण ही उनकी अजीबिका का प्रमुक साधन था गाय ही विनिमय का मुक साधन थी रिग वेदिक काल में भूमी, दान या व्यक्तिगत भू स्वामित की धार्णा विक्सित नहीं हुई थी ब्यापार, ब्यापार अत्यंत सीमित था, ब्यापार विनिमय पद्धिती पर आधारित था, समाज का एक वर्ग पानी ब्यापार किया करते थे राजा को नेमित कर देने या भूराजस्व देने की परथा नहीं थी, राजा को सुच्छा से कुछ भाग या नजराना दिया जाता था पराजित कबीला भी बिजाई राजा को भेट देता था, अपने धन को राजा अपने अन्य सातियों के बीच बांटता था धातू एवं सिक्के, रिग वेद में उलेखित धातूं में सरप्रथम धातू अयस, तांबा या कांसा था वे, सोना, हिरव्या, स्वर्ण एवं चांदी से भी परचित थे, लेकिन रिग वेद में लूहे का उलेख नहीं है निश्क संभप्ता सोने का आभूशन या मुद्रा थी, जो विनिमय का साधन था उद्धोग, लिग वेदे काल के उद्धोग घरेलू जरूरतों की पूर्ती हेतू थे बड़ई एवं दूकर का कार अत्यंत महत पूर्ण था, अन्य प्रमुक उद्धोग वस्त्र बरतन लकडी एवं चर्म कार था इस्तरियां भी चटाई बनाने का कार करती थी अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो आपको बताना है 24 बैलों द्वारा हल खीचे जाने का उल्ले किस सहिंता में है इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है